तो आज के Current Affairs के अंग पे कुछ बहुत ही महात्वपूर्ट टॉपिक्स को हम लोग यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं चर्चा करने वाले हैं और मैं चाहता हूँ कि आप सभी इत्मिनान से इन सभी टॉपिक्स को देखें कई सारे पॉइंट कई सारी बातें आप सभी की आज के sessions में आएंगी जहां पर आपको लगता है उनको लिखे ये वो सारे प्रिष्ण है जो कि आपकी परिक्षा में सीधे आपको मिलेंगे और हाल फिलाल में सबसे आदा चर्चा में रहने वाली चीज़े हैं तो मैं जो कुछ भी current affairs के सत्र के अंतरगत अभी तक मैंने जो भी पढ आँगा बहुत ही चैनी तरीके से current affairs लेकर करके आप लोगों के लिए आ रहा हूं और ये परिक्षा के द्रिष्टिकोंड से सबसे best series में से एक है जिसके माध्यम से आपको exam hall पे प्रसनापके hit होंगे तो देखे प्रोजेक्ट चीता को लेकर के आप सभी को पता है कि वर्स खेप आ चुकी हैं चीतों की 17 सिप्टिमबर 2022 को नाभीविया से आठ चीते आये थे ठीक है अभी भी 12 चीते फिर लाए गये हैं इसलिए थोड़ा सा ये discussion का बिंदू बन जाता है और मैं चायता हूं कि अभी तक का जो इस पूरे प्रोजेक्ट चीता के अंतागर development है इसको आप लोग जान ले तो प्रोजेक्ट चीता का मतलब है भारत में बिलुप्त हुए चीतों का पुनरवास करना अगेन फिर से उनको तो अभी अफ्रीकी चीते भारत में लाए जा रहे हैं 17 सितंबर 2022 को पहली खेप आई थी आपकी पहली खेप में नाभीविया से लाए गये इसमें इनको मद्ध प्रदेश के कुनो राष्टी उद्यान में लाया गया है वहीं पर इनको रखा गया है और इनकी निगरानी के लिए सरकार ने 9 सदस्टी एक समिती भी बनाई है एक जो है आपका कारेबल भी बनाया है जो दो अर्स के लिए गठित किया गया है जो इनक लिए जो है पुनरवास में किसी तरीके की दिक्कत न हो जाए देखिए अबिस्ट की पहली अंतर महाद्यूपिये चीता पुनरवास पर योजना है मतलब दो महाद्यूपों के बीच अफरीका से एसिया चीते वो भी भारत लाए गये है तो यह बिस्ट की पहली अंतर महाद् ठीक है हाली में राकूनो राष्टी उद्यान से दच्छड अफ्रीका से 12 चीतों को भी लाया गया है ठीक है और अगले 5 वर्सों में 50 चीते लाने की योजना इसके तहट पूरी तरीके से बनाई गई है तो केंद सरकार की महत्वा कांग्छी चीता संरक्षण पर योजना है कूनो नेशनल पार्क में छोड़ा गया था 17 सेप्टेंबर को प्रधानमंती नरेंद मोदी जी का जन्म दिवस होता है और प्रधानमंती जी ने ही कूनो राष्टी उद्यान में जाकर के इनको चीतों को छोड़ा था ठीक है और इसी सरंखला में चीतों की दूसरी खेप आ आए जाएंगे बारह बारह चीते प्रतिवर्स लाए जाएंगे और भारत में चीतों की एक अच्छी खासी संख्या जो है हमें डेबलब करनी है तो यह ध्यान रखना है आपको है ना एक यह सारे के सारे चीते जितने भी हैं वाईशेना इसके लिए काम कर रहे हैं वाईश 17 सेप्टेंबर को दूसरे आपके 18 फरवरी को आए हैं यहाँ पे ठीक है ग्लोब मास्टर से तो इसमें 12 चीते आए हैं यह नाबीबिया से आये थे और यह दच्छडी अफरीका से आये थे यह आपको ध्यान में रखना है कुनो नेशनल पार्क में ही यह चीते आये थे अभी वाले समय पे चीता के लिए एक बड़ा जो है एक प्रभावकारी परियोजना के तौर पर आप इसको देख सकते हैं क्लियर है इस परष्ट है कोई दिक्कत तो नहीं है ठीक है और इसका हिस्टोरिक बैग्राउंड आप सभी जानते हैं कि पहले भारत में ब्रिटिश सासन क का सिकार हुआ बनों को बहुत तेजी से काटा गया इनके प्राक्तिक आवासों को समाप्ट कर दिया गया तो दिए धीरे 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 खतम कर दिया गया थे केंद्रिय पर्रयावर्ण वन और जल्वाई प्रमंत्राले के द्वारा ये बताए गया था कि भारत में जो है चीतों को अंतिमबार 1947 में देखा गया था इनको और जो है बाद में कहते हैं कि 1952 में भारत सरकार के द्वारा इसको बिलुप्त गोसित कर दिया गया कि चीता भारत से बिलुप्त हो गया ठीक है तो इसी के लि सत्रा सेप्टेंबर को आठ चीते नावीबिया से ध्यान रखना है और अठारा फरवरी को बारा चीते आपके दच्छी अफ्रीका से लेकर के आया गया है इतना आपको दिमाग में बैठाना है ठीक है टोडल बीस चीते आ चुके हैं प्रोजेक्ट चीता के तहित और कुनोरा अवस्थित है ठीक है और यह एक तरीके से बिंधन पहाडियों में सेंट्रल बिंदर हिल्स में मद्ध बिंध्याचल परवस्त्रेडी जो आपकी है वहीं पर आपका अवस्थित है ठीक है और कुनो नदी है आपकी कुनो नदी जो चंबल की सहायक नदी है है ना इसमें एक गया था और वन ने जिव अभ्यरंड को आगे जो है इसको जो है राष्टी उद्यान में कनवर्ट कर दिया गया था ठीक है तो अभी यह आपका राष्टी उद्यान है दिसंबर 2018 में इसको राष्टी उद्यान नेशनल पार्क बनाए गया है और ऐसे में चीते आ जाने से इस राष्टी उद्यान को एक बहुत ही महत्वा कांग्शी तरीके से समझा गया है ठीक है तो कुनो राष्टी उद्यान आपका उच्ड कड़ बंदी है जो उन पर है सुस्क परियोजना पहले इरान से एटीबलॉब्लप्मेंट हो रहा था कि इरान से चीते मंगाये जाएंगे लेकिन इरान में भी चीतों की संक्या बहुत ज्यादा था बाद में हमने नाभीबिया और दच्छिड अफ्रीका के माध्यम से चीतों को मंगवाया था ठीक है तो चीतों को ले करके यह पूरी के पूरी आपको ध्यान रखना है ठीक है अब सब जुड़ जाता है आपका वन जीव सनरक्षंड जय वित्ता और इन सब को ले करके बहुत इंपॉर्टेंट है चलिए अगला है आपका भारत ने एक पॉलिसी अभी रिलीज की है इसको लिख लो अभी हाली की चर्चा है मतलब अभी हाल फिलाल का ही पूरा का पूरा मसला है पूरा तो इसके बारे में आपको जानना चाहिए और यह आपका मसला है भारत के द्वारा अभी नई एक policy लेकर के आई गई है और यह नई policy आपकी trade से जुड़ी हुई है ठीक है ब्यापार से जुड़ी हुई है और ब्यापार से जुड़ी होने के कांट से इसका बहुत महत्तो है तो इसलिए इस policy के बारे में आप लोगों को discuss करना है इसमें दो तीन point में आपको लिखवाओंगा दो तीन महत्तों पक्ष है इसमें इस policy में तो उन सभी पक्षों को आपको लिख लेना है जान लेना है ठीक है क्या है यह पक्ष एक एक करके इनको बारे में मैं बताता हूं हेडिंग डाल लिजे विदेश ब्यापार नीती 2023 विदेश ब्यापार न नीती 2023 के बारे में कुछ महत्यपूर्ण पक्षों को यहां पे आप लोग लिखेंगे उसको समझेने का हम प्रयास करेंगे कि क्या है यह नीती तो देखे सबसे पहले चीज ब्यापार नीती 2023 अभी लेकर के आई गई है और यह नीती लाया कौन है केंद्रिये वाडिज्य एवं उद्योग तथा उभोकता मामले ठीक है केंद्रिये वाडिज्य एवं उद्योग तथा उभोकता मामले के मंत्री जो आपके हैं यह आपके प्यूस गोयल साहब हैं और इनके द्वारा जो है फॉरें ट्रेड पॉलिसी जो है रिलेस की गई है अब इसके बहुत सारे टार्गेट बनाए गए है ठीक है देखे एक्सपोर्ट हम करते हैं हर साल एक्सपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट की नीती को और विश्वस्निये बनाने के लिए भारत का एक्सपोर्ट को और बढ़ाने के लिए ये पूरी की पूरी पॉरी पॉलिसी लाई गई है इसके तह देगा दो त्रिलियन पहले तो आपको ये याद होना चाहिए कि भारत अपने इसमें के तहत लक्षema Japanese भारत के नियर्यात को हम 2,000,000 अमेरीकी डालत गाथ देंगे जिसमें वस्तु और सेवा दोनों छेत्रों का एक्सपोर्ट समलित होगा वस्तु में भी गुड्स भी होंगी और सर्विसेस भी होंगे ठीक है तो एक लक्ष हमारा यह है दूसरा जो है हम उन देशों के मामले में विशेश रूप से प्रयास करेंगे जिन के साथ भा निर्यात कम करते हैं तो हम प्रयास यह करेंगे कि निर्यात हम उन देशों को ज्यादा प्रात्मिक्ता जें जो देश जो है तो जो देश आपके जिन से भारत का ब्यापार घाटा जादा है तो हम उन देशों को पहली प्रात्मिक्ता में रहेंगे दूसरा लक्ष हमारा यह है ठीक है और तीसरा सरकार का लक्ष है कि सीमा पर जब व्यापार हो हमारे तो व्यापार में भारती मुद्रा का उपयोग हो भारती मुद्रा के उपयोग को प्रोशाहित करना और इसके तह़े जो है जुलाई 2022 में आरबी आई के दुआरा एक नए भुकता निप्टान ढाच की सहायता जो बनाई गई है उसका ही उपयोग करना तो तीन टार्गेट है एक तो दो ट्रिलियन निर्यात कर देना दो ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर 2030 तक दूसरा उन देशों के साथ ज़्यादा प्रात्मिक्ता देना जिन देशों के साथ भारत का ट्रेड डिपिसिट बहु हैं नए सहर और जोड़े गए हैं जिनमें हम निर्यात प्रोसाहन के तौर पे काम करेंगे तो मौझूदा 49 सहरों के लावत चार नए सहरों को जो है निर्यात उत्कृष्टता वाले सहर डिवलप किया गया है ठीक है निर्यात उत्कृष्टता वाले सहर कौन कौन से हैं चा और फिर है आपका मुरादाबाद, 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 मुरादाबाद और एक है वराडसी, तो ये तीन तो उत्तर प्रदेश के हैं, वराडसी, ठीक है ये ध्यान रखना है, तीन आपके यूपी से हैं ये, टोटल अभी 49 आपके थे, आप टोटल 43 हो जाएंग निर्यात उत्कृष्टता वाले सहर के तौर पे निर्याथ उत्कृष्टता वाले सहर के रूप में इनको डिपलप किया जाएगा ये ध्यान रहने है ठीक है साथ ही देखो सरकार के द्वारा एक प्रया से भी किया जा रहा है कि जिलों से निर्यात को बढ़ावा देना जिलों को निर्यात हैं में केनवर्ट कर देना ठीक है डिस्ट्रिक ixport हाँ बनाना जैसे ओन जिला एक जिला एक उत्पाथ किया जाए सबसे ज़्यादा काम किया जाए e-commerce साइट के माद्यम से हम export को बढ़ावा दें तो सरकार चाहती है कि e-commerce का जमाना चल रहा है आपको सबको पता है और डिश्टलाइजेशन का जमाना है तो सरकार चाहती है 2030 तक e-commerce के छेतर में जो निर्यात है उसको 200 से 300 billion अमेरिकी डॉलर के बीच में उसको करने का अनुमान सरकार के द्वारा बनाये गया है इसके अलवा भुक्तान समाधान प्रनाली पे काम करना बही खाता पद्धती पे काम करना निर्यात पातरता जैसे संबंदी कई घट्रों पे काम करना ठीक है तो देखो इससे पहले जो आपकी विदेश व्यापार नीती थी वो 2015 से 2020 के लिए बनाई गई थी आपकी ठीक है और अब जो आपकी बनाई गई है उसमें जो लक्ष रखा गया था कि 2020 तक हमें 900 billion अमेरिकी डॉलर रखना है अब ये नीती जो है ठीक है देखो पहले जो नीती आई थी वो आपकी कब आई थी वर्ष 2015 से 2020 तक के लिए पहले इस से पहले वाली फिर इसका टाइम बढ़ा करके 2015 से 2023 कर दिया गया था ठीक है क्योंकि COVID-19 आ गया था तो इसको बढ़ा दिया गया था अब 2030 में जो आई है यह आपकी 2030 तक की है ठीक है 2023 से 2030 तक का इसका टार्गेट ने लग्ष है इन सब चीजों के तावर पर ये काम कर रही है तो इसके तहट एक पोर्टल भी ऑनलाइन पोर्टल लांच किया जाएगा जिसका नाम है एमनेस्टी योजना एमनेस्टी योजना के तहट पंजी करण के लिए एक आउनलाइन पोर्टल होगा निर्यातक जो है इसके माध्यम से अपना निर्यात कर पाएंगे इसके तहट सरकार उन्हें एक इंफरस्ट्रेक्टर डेबलब करने का प्रयास करेगी तो एमनेस्टी योजना भी एक बहुत महत्यपूर्ण जो है इसके तहट एक का सहरा उडोड़े गए इनको इयाद रखना है दूसरा और पर रसायन के छेतर में जो आपके बहुत सारे जो प्रदोग की है बहुत सारे जो करण है उन सब छेतरों में जो है इक्सपोर्ट को और ज़्यादा तेजी और गती लाई जाए तो 900 बिलियन डॉलर से 2 ट्रिलियन डॉलर तक ले कर के जाना अपने आप में सबसे बड़ी बात यह इस पॉलिसी के अंतरगत है तो यह नई ट्रेट पॉलिसी है इसको आप लोगों को ध्यान रखना है चलिए यह लॉंच हुई थी आपकी ठीक है अब नेक्स्ट आपका अगला है देखो यह ट्रेन के बारे में बड़ी चर्चा रहती है और यह ट्रेन के बारे में आप सभी जानते हैं जो आपके सामने यह है बंदे भारत ट्रेन आप लोगोंने कभी न कभी जो है इसमें यात्रह हो सकता की आत तो अपको पता है कि प्रधानमंत्री जी ने गुजरात के गांधिनगर इस्टेशन से गांधिनगर मुंबई बंदे भारत एक्सप्रेस 2.0 को हरी जंडी दिखाई थी और ये ट्रेन आपका संचाला ने इसका हुआ था ठीक है तो आपको पता है कि पहले जो सबसे पहली आपकी इसकी को नाम ट्रेन 18 भी है इसका नाम क्या है ट्रेन 18 और ये भारत की सबसे गती वाली ट्रेन है आपकी 160 किलोमेटर पर घंटे के गती तो बुला ट्रेन तक की बात की जा रही है लेकिन लेकर अभी Semi High Speed हमारी पटरियां आप उनको भी एक नए तरीके का इंफरस्ट्रिक्चर की जरूरत है इतने हाई स्बसे ने की गई है और ये एक तरीके से अब पूरे भारत में जो है बंद्दे भारत ट्रेनों को चलाने की पूरी तैयारी है चार सो बंदे भारत ट्रेनों को चलाना है आपको कितना चलाना है चार सो और यह स्वचालित है आपको यह द्यान रखेगा यह पूरी तरीके से स्वचालित है ठीक है तो यह अपने आप में बहुत महत्यपूर्ण है बहुत कम समय में बहुत तेई से एक्सेलेरेट हो जाती है और इसी कहरण से 160 किलोमीटर पर घंटे की गतिए प्राप्त करती है तो इससे जो यात्रा का समय वह 25 से 45 परसेंट तक कम हो रहा है विबिन जो हमारी अर्थव्यवस्थाएं हैं एक राज्य से दूसरे राज्य को ए इसमें उन्नात और अत्याधनिक सुर्चा सुविधाओं से इसको लैस किया गया है इसको बहुत सांदार तरीके से डिबलप करने का प्रयास सरकार कर रही है तो देखें यह आपकी बहुत सारी बन रही है एक आपकी दिल्ली नई दिल्ली से वरानस के तार पे चलाई जाती ही है तो अब कई बड़े स्तर पे बंदे भारत ट्रेज एक्टीन एक्स्प्रेस को चलाने का प्रयास सरकार के दोरह है और सरकार इस पे काम कर रही है ठीक है तो आपको धियान रखना है अब इसके बारे में जो अभी बंदे भारत एक्सप्रेस 2.0 है तो 30 सेप्टेमबर 2022 क यह गांधी नगर से मुंबई के लिए हरी जंडी दिखाई गई थी तो गुजरात को मुंबई से जोड रही है इसमें भी बहुत सारी वही सारी फैसल्टीज है यह देखे इसकी सबसे बड़ी विवस्ता जो है खासियत क्या है इस ट्रेन की कि यह ट्रेन आपकी मातर 52 पर घंटे तक ले जाने की का प्रयास है लेकिन मुद्दा वही है कि अभी देश में जो पट्रियां है जो इंफरेस्ट्रेक्चर है उस इंफरेस्ट्रेक्चर पर हमें काम करना है लगबग अभी पहले से साथ बंदे भारत एक्स्प्रेस चल रही थी अब दीरे-दीरे इन अर्मचल परदेश पड़ता है अमबाला ऊना और कट्रा जंभो कास्मीर के लिए चली चली थी यहारे क्याय थी थी आपकी दूसरी तीसरी आपकी चन्नाई से महसूर के लिए चलाई गई है ये है आपकी चन्नाई से महसूर तीसरी ये तीसरी है ये आपकी पहली है यहाँ पहली दूसरी तीसरी इसके बाद आपका मुंबई से गांधी नगर ये आपकी चोथी चलाई गई है अब चार सो चलाना है तोटल आपको एक बिलासपूर से नाकपूर के लिए चलाई गई है यह आपकी जो है बिलासपूर से नाकपूर चलाई गई है चार के बाद यह आपकी पांच भी है और इसके बाद आपकी हाबड़ा से जलपाई गुड़ी के लिए चलाई जा रही है यह आपकी छ पूटल आपकी जो है बंदे भारत एक्सप्रिस के तौर पे इनको जो है डिबलब किया जा रहा है एक दिल्ली से आपका यह जोड रही है यह है अमब आदावरा को यह सातवे नंबर की है ठीक है हिमाचल प्रदेश को तो यह भारत की गती बढ़ा देगी भारत की स्पीड ब करने वाली ट्रेन बन जाएगी ठीक है भारत सरकार के द्वारा दोहजार सत्तर के लिए लक्ष बनाए गया कि दोहजार सत्तर तक हम अपने आपको नेट कार्बन इमिशन के तहत ले जाएंगे तो भारती रेलवे भी पूरी तरीके से रेल नेटवर्क का विद्धूती कर रही है दोहजार तेश तक सुद्ध सुनि कार्बन उसर्जन के अंतरगत रेलवे पूरा प्रयास कर रही है उसने लक्ष बना रखा कि दोहजार तीस तक अपने आपको कंप्लीट विद्धूती करण कर लेना है और कार्बन इमिशन से बचना है ठीक है तो अब जहां भी लोकोमोटिव इंजन है उनमें डीजल इंजनों का प्रयोग नहीं किया जा रहा है सब बिद्धूत इंजन और बिद्धूत लाइन आप पूरे भारत में फैल चुकी है ठीक है तो यह ध्यान रखेगा भारती रेलवे दोहजार तेश तक भारती रेलवे ने लक्ष रखा ह करने का पूरा का पूरा पूरा प्रयास है ठीक है तो डीजल अब खतम किया जा रहा है अब लोकोमोटिव इंजन जितने भी है सारे उर्जा के तौर पे इससे चलेंगे ठीक है तो एक आपको यह भी ध्यान रखना है 2030 तक इंडियान रेलवे सुने सुने कार्बन सर्जन की दिशा में आगे बढ़ जाएगा इस लक्ष को प्राप्त करने का प्रयास करेगा कार्बन सर्जन है ठीक है और भारत सरकार ने 2070 तक जो है अपने आपको सुने कार्बन सर्जन की लक्ष की तौर पे आपको पता है ना 26 आपका हुआ था ग्लासगो में और उसमें भारत के द्वारा यह लक्ष की घोशना की गई थी कि 2070 तक हम जो है आपने आपको सुद्ध सुने कार्बन सर्जन में कनवर्ट कर देंगे ठीक है तो यह भी द्यान रखेगा एक बहुत इंपोर्टेंट है इससे भी प्रशन आपके बन सकते हैं चलिए अगला जो खबर है वो टी- प्रशन रखना है कि इसके लिए बहुत इंपोर्टेंट है कि यह अभी पूरी की पूरी प्रतिसपर्दा हुई थी आपकी सोला अक्टूबर से ले करके सोला अक्टूबर से लेकर के तेरा नौंबर 2022 तक तेरा नौंबर 2022 तक ठेक है आई सी सी टी-ट्वंटी वर्ड कप कौन जीता कि इसमें इसमें जीतने वाली टीम है इंग्लेंड इंग्लेंड विजेता बनी है इस बार की फाइनल मैच में इंग्लेंड ने पाकिस्तान को 5 से पराजित किया है ठीक है ध्यान रखना यह बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है और आपको पता है कि इंग्लेंड इस बार फिप्टी-फिप्टी की भी चैंपियंसिप उसने जीती थी तो अंतर राष्टी किकट में इंग्लेंड पहली ऐसी पूरुष टीम बन गई है जो एक इंग्लेंड के कप्तान थे जौस बटलर कौन थे इंग्लेंड के कप्तान जौस बटलर जौस बटलर बटलर के बारे में सभी जानते हैं तो जौस बटलर आपके इंग्लेंड के कप्तान थे और फाइनल मैच जो आपका था प्लेयर आप दा मैच फाइनल में प्लेयर आप जो मिला है वह सैंघ करन को मिला किसको मिला है सेंट उटेटर ती में मेजवान देश था अस्ट्रेलिया कहां पे रिए टीट्वन्टी मैच आस्ट्रेलिया में आस्ट्रेलिया में हुआ आपका 80-20 मैच ठीक है तो इससे भी प्रश्ण पूछा जा सकता है लेगो खेल परद्रिश्चे से एक दो टॉपिक में आपके ले ले रहा हूं ताकि आपको जो है जो भी खेल परद्रिश्चे होंगे सारे में आपके कबर कराऊंगा तो यह आपको ध्यान रखना है ठीक है इससे प्रश्ण पूछा जा सकता है कि कौन जीता कौन नहीं जीता तो विजेता पाकिस्तान थी ठीक है इसका जो फाइनल मैच हुआ था मिलबर्न क्रिकेट ग्राउंड है वहां पर आपका इसका फाइनल हुआ ठीक है टोटल सोलह टीम ही थी पैतालिस मैच हुए थे और आ सबसे जादा प्रत काम सब्वार्ति क्रिकेट के कप्तान भी रहें है पहले अब टो कप्तानी चली गई बिरा डावारद या। दो सो च्यानबे रन बनाये थे इस पूरे उसमें सबसे ज़्यादा जो है विकेट लिये थे बानिंदू हसा रंगा ये सी लंका के हैं 15 विकेट जो है इन्होंने लिये थे वानिंदू हसा रंगा है ना और सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले परसन इसमें कि सबसे ज़्याद रखना है कि इंग्लेंड और पाकिस्तान के बीच में जो है आपका यह मैच हुआ था इस मैच को जीतने वौला देशों में 2010 में फिर इंग्लेंड जीता है इंग्लेंड दो बार जो है जीत चुका T20 वर्ल्ड कप 2012 में वेस्ट इंडीज जीता है 2014 में सी लंका जीता है 2016 में वेस्ट इंडीज भी दो बार जीत चुका है 2021 में अस्टेलिया जीता था और 2022 में इंग्लेंड जीता है ठीक है तो इंग्लें नाम है new development bank तो अभी एक नए सदस्य के तौर पे इसमें समलित हुआ है मिस्र जो है new development bank का नया सदस्य बना है तो देखें और यह पांच देश तो new development bank के सदस्य है पांच देश कौन कौन से है यह ब्राजील है रसिया है इंडिया है चाइना और साथ अफरीका इसके साथ टोटल चार सदस्य और जुड़ चुके हैं ठीक है डिलमा रूशेफ यह इसके अध्यक्ष है ठीक है ब्राजील के पहले पूर्व राष्ट पती थे अब इनको इसका अध्यक्ष बना दिया गया है ठीक है तो मिस्र जो है इजिप्ट जो है बांगलादेश दूसरा उरूगवे उरूगवे ठीक है बांगलादेश उरूगवे और यूएई यूएई अब चौथा हो गया है मिस्र तो इससे भी कुश्चन आपका पूँछ सकता है कि न्यू डिबलप्मेंट बैंक के तहे जो है तो आपको सिंपल सी बात है यह बैंक क्या करता है सततविकास के लिए बुनियादी धांचा पर्योजनाओं के लिए बित्पोशन प्रदान करता है सदस्य देशों के लिए ठीक है तो यह ब्रिक्स कंट्रीज के द्वारा इसको डेबलप किया गया है बनाया गया है तो यह आपको ध्यान रखना है इसमें यह लि तो मिस्र आपका भी लेटेस्ट नए सदस्य के तौर पर बना है ठीक है मुख्याले संगाई पर है इस्थापना दुहजार चौदा में की गई थी ब्रिक्स डेवलप्मेंट बैंक की वर्तमान में नौ सदस्य है डिलमा रूसे ब्राजिल की पूर्वराश्ट पती है इसमें रूसे चलिए आज के लिए इतना ही खरworking है बाकी अब करेंगे हम लोग नेक्स सेशन में आज के लिए इतना ही रकेंगे तो आझ देखें कई सारे हो गए चीता चीता हो गया आपका नई ब्यापार निती बहुत इंपॉर्टन टॉपिक इसके बाद आपका यह बंदे भारत ुब्सक्राइब हो गया ट्रेन 18 के बाद आपका टीट्वेंटी वर्ल्ड कप हो गया और इसके बाद आपका न्यू डेवल्प्लेप्मेंट बैंक से जुड़ा हो गया ठीक है तो पांच टॉपिक आपके कंप्लीट हो गए और आप लोग एक बार जो है बताईए कमेंट में कैसा आपको ठीक है तो आपको क्या करना है रिवीजन करना है सबसे बड़ी चीज है कि रिवीजन आपको करना है रिवीजन करना है बस यह दिमाग में बैठा लीजे इसका मल्टिपल टाइम पर जो भी पढ़ा रहा हूं इतना परयापते अब एक चीज बताओ